हेलो फ्रेंड्स, sandhya ki cooking में आपका स्वागत है। देखिए आज हम बनाते हैं चावल के आटे से chilla. देखिए छोटी मोटी भूख के लिए हम तुरंत इसे बना सकते हैं, सिर्फ दो तीन मिनट मुश्किल से लगता है इसे बनाने में। हमने चावल एक कप लिया था चावल का आटा, इसे हमने पहले ही पानी में घोल दिया था, इसे आपको दिखा नहीं पाई, इसके लिए सॉरी। देखिए हमने चावल के आटे को घोल दिया है और इसमें हम डालेंगे दो चम्मच बेसन। अब बेसन को ना भी डालें तो भी कोई बात नहीं, इसे स्किप भी कर सकते हैं, उसमें इसके टेस्ट में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। थोड़ा सा बेसन डालने से थोड़ा सा टेस्ट इसका और अच्छा हो जाता है। और इसे हम छोटी मोटी भूख के लिए दो मिनट में सिर्फ बन के तैयार हो जाएगा और ज़्यादा मेहनत और ज़्यादा झंझट भी नहीं है इसे बनाने में, इसलिए हम इसे तुरंत ही फटाफट बना सकते हैं। इस पहले बेसन को हमने अच्छी तरह से घोल लिया है। अब हम डालेंगे इसमें थोड़ा सा आधी चम्मच भुना हुआ जीरा, आप चाहें तो साबुत जीरा भी डाल सकते हैं, और आधी चम्मच नमक, स्वाद अनुसार आप नमक डालें, और आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, कूटी हुई लाल मिर्च या लाल मिर्च पाउडर ही डालें, और इसे भी अच्छी तरह से हम मिला लेंगे। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल पे पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना और बेल आइकन प्रेस कर लेना ताकि हमारी जो भी वीडियो अपलोड हो उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। देखिए हमारा घोल बिल्कुल तैयार है। आप घोल को इस तरह से पहचान सकती हैं कि आप इसे कितना गाढ़ा और कितना मीडियम ही बनाएं। देखिए हमने लिया है एक लोहे का तवा, इस पे हम डालेंगे थोड़ा सा तेल, एक चम्मच। हमने लोहे के तवा पर ही बनाया है, आप नॉन स्टिक का भी यूज कर सकती हैं, उस पर तो और अच्छे से बन जाएगा, लेकिन तो हमारे पास जो भी अवेलेबल है हम उसी से बना रहे हैं। देखिए तेल को पहले अच्छी से तेल लगाकर तवा को अच्छे से ग्रीस कर लेंगे ताकि हमारा chilla चिपके ना। और इस पे हम आधी कलछुल बैटर को डालकर अच्छी तरह से फैलाएंगे। आप इसे जितना पतला फैला सके उतना पतला फैलाएं, क्योंकि chilla हमारा जितना पतला रहता है उतना ही क्रिस्पी बनता है। तो इसे बहुत ही पतला फैलाने की कोशिश करें। देखिए हमारा ये तो ज़्यादा पतला नहीं बना है, दूसरा हम और पतला बनाएंगे। देखिए इसी तरह हम इजली इसको छुड़ाने में भी ज़्यादा दिक्कत नहीं होती है, ये आसानी से तेल से ग्रीस करने के बाद छूट जाता है। इसे दोनों तरफ पलटते हुए हम पका लेंगे।
देखिए, ज़्यादा से ज़्यादा आपको इसे बनाने में तीन चार मिनट लगेगा। ये तुरंत ही तैयार हो जाता है और खाने में भी बहुत टेस्टी लगता है। इसे खाने के लिए आप दही का, सॉस का, चटनी का, मीठी जो भी आप यूज कर सके, कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी लगता है। हमने लिया था ये दही। इसमें आप चाहे तो एक चम्मच चीनी डालकर फेंट लें और इससे सर्व करें। बहुत ही टेस्टी लगेगा। देखिए, हमारा चीला बनके हो गया तैयार। अब हम इसे दही से, मीठी दही से सर्व करेंगे। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।